नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और नई ताजा वीडियो में। यह वीडियो कुंभ राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि 25 जनवरी की रात 12 बजे से कुंभ राशि वाले जातकों के जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। मित्रों, इन लोगों के जीवन में सभी क्षेत्रों में इन लोगों को सफलता और समृद्धि की प्राप्ति होंगी। वरिष्ठ अधिकारियों से लाभ की प्राप्ति होंगे। व्यावसायिक रूप से आपकी आर्थिक स्थितियां भी काफी मजबूत होंगी। आपके इनकम के स्रोत बढ़ने वाले हैं, आपकी कमाई बढ़ेंगी और आपको कई अन्य स्रोतों से लाभ की प्राप्ति होंगी। दूर की यात्राएं भी फलदायी साबित होंगे। कुंभ राशि के जातकों के सारे प्रयास भी इनको फल देने वाले हैं। इन लोगों की परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी। आपको सभी तरफ से लाभ की लाभ प्राप्त होने वाले हैं। कार्य क्षेत्र पर वरिष्ठों और सहकर्मी के साथ आपके संबंध मधुर होंगे। मित्रों, मनुष्य के जीवन में खुशियां आती जाती रहती हैं। मनुष्य को कभी धन दौलत की प्राप्ति होती है तो कभी कई प्रकार की संकटें, समस्याएं और कई प्रकार की मुश्किलों का सामना भी मनुष्य को करना पड़ता है। परंतु अब की बार कुंभ राशि वाले जातकों के जीवन में कुछ ऐसे ही परिस्थितियों का, कुछ ऐसे ही समस्याओं का निवारण होने वाला है, जिनके कारण इन लोगों के जीवन में इन लोगों को बड़ी खुशखबरी और सफलता की प्राप्ति होंगे। आपका नाम बदनाम होने वाला है। लगातार इस वीडियो के अंत तक बने रहें। इस वीडियो का कोई सा भी पार्ट अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। माता रानी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। तो मित्रों, आपकी बार आपके जीवन में आपको कई प्रकार की परेशानियों से छुटकारा भी प्राप्त होंगे। यदि आप वित्तीय मामले में व्यवस्थित तरीके से काम करते हैं तो आपको सफल होने के मौके भी मिलेंगे। घर परिवार की खरीदारी और नवीकरण कर सकते हैं। उच्च अध्ययन के लिए प्रवेश पाने वाले परीक्षा और प्रतियोगिता के लिए उपस्थित होने वाले छात्रों को अपने प्रयासों में सफलता की प्राप्ति होंगी। आपको मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होंगी। आपके पक्ष में यह समय रहने वाला है। अनुपादिक गतिविधियों में आप अपना समय और ऊर्जा को बर्बाद न करें। आपके लिए यह समय बहुत ही सौभाग्यशाली रहेगा। पारिवारिक जीवन भी आपका बेहतरीन रहेगा। प्रेम संबंध भी आपके यथावत रहेंगे और कुंभ राशि वाले जातकों के जीवन में कई प्रकार के काम को करने में आप समर्पित रहने वाले हैं। आपके द्वारा किया गया परिश्रम भी आपको संतुष्टि दिलवाएगा और ईमानदारी से काम करेंगे तो आपकी रैंकिंग, प्राश्रमिक और लोकप्रियता में बढ़ोतरी होंगे। आपको आर्थिक लाभ के मौके भी प्राप्त होंगे। आप मनोगत और रहस्यवादी विषयों के अध्ययन के प्रति शौक को विकसित कर सकते हैं। आप सरकार से या किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति के साथ संपर्क को स्थापित कर सकते हैं। मंदिर में आप दान धर्म कर सकते हैं। मंदिरों में इस समय दान धर्म करना आपके जीवन के सारी परेशानियों से आपको छुटकारा दिलवाएगा और कार्य क्षेत्र में आपको बड़ी खुशखबरी भी अवश्य करने वाला है। मित्रों, इस समय कुंभ राशि के जातकों के जीवन की परेशानियाँ भी अवश्य दूर होंगी। आप जैसे जैसे प्रयास करोगे, जैसे जैसे जीवन में आगे बढ़ेंगे, आपको उन सारी के सारी परिस्थितियों से छुटकारा भी प्राप्त होंगे तथा आप अच्छे स्वास्थ्य का आनंद ले सकते हैं। पारिवारिक जीवन भी आपका खुशहाल रहेगा, आय में वृद्धि होंगी और आपके पास नए अधिग्रहण हो सकते हैं जो आपके सामाजिक स्थिति में सुधार करेंगे, आपकी संतुष्टि को बढ़ाएंगे। रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ आपके संबंधों में सुधार होने वाला है। व्यावसायिक क्षेत्र में इस अवधि के दौरान चीजें भी आपके पक्ष में होंगे। आपको कई सारे अवसर भी प्राप्त होंगे। रास्ते में आने वाली सारी की सारी बाधाएं दूर होंगी।
मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि नवंबर का महीना आपके जीवन में ऐसा रुख लाएगा, ऐसे करवट बदलेंगे जिनसे कि आपके दुखों का समाधान मिल सकता है। माता लक्ष्मी की कृपा से नवंबर के महीने में आपको विशेष बड़े खुशखबरी हासिल होंगे और आपको अच्छे दिनों की शुरुआत हो सकती हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आपका लव पार्टनर के साथ रिश्ता भी मजबूत होंगे। कारोबार और व्यापार में योजनाएं भी लाभदायक सिद्ध हो सकती हैं। भाई बंधुओं के साथ आपका समय आनंद पूर्वक बीतेगा। समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होंगी और किसी कार्य के संपन्न होने से आत्मविश्वास में वृद्धि हो सकते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए समय काफी उत्तम रह सकता है। व्यापार को धन लाभ हो सकते हैं। मित्रों, तुला राशि वाले जातकों को करियर के साथ साथ प्यार में भी सफलता मिल सकते हैं। आपको जीवन साथी के साथ सुख समृद्धि और आने वाले समय में रोजगार के क्षेत्र में भी लाभ के काफी अच्छे मौके मिल सकते हैं। आपको रोजगार के अच्छे अवसर भी अवश्य हासिल होंगे। आप अपने मन को स्थिर रखने का प्रयास करें। आने वाले दिनों में आप बखूबी एंजॉय कर सकते हैं। आपको सच्चा प्यार मिल सकता है। आपके जीवन में नई खुशियां आ सकती हैं। आपको विभिन्न प्रकार के आर्थिक तंगियों से छुटकारा मिल सकता है। आपके सोचे गए कार्य भी अवश्य पूरे होंगे तथा भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में आपको बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। आप अपने कार्य क्षेत्र में अनोखे परिवर्तन करने वाले हैं। इस समय आपको सोचने, समझने और कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं तथा आपको जीवन में हर सपनों को पूरा करने के मौके मिल सकते हैं। आप लोगों को जिंदगी से जुड़ी हर तकलीफों से छुटकारा मिल सकता है। आप अपने कार्य प्रणाली में, व्यापार में बड़ा सुधार कर सकते हैं। जीवन भी आपका बेहतर होंगे। आपको लाभकारी समय रह सकता है। अचानक से आपके बेहतरीन कार्य भी पूरे हो सकते हैं। रोजगार में आपको आने वाले दिनों में कुछ बेहतरीन अवसर की प्राप्ति होंगी। आप सफलता की ओर अग्रसर हो सकते हैं। घरेलू जिम्मेदारी को आप बेहतर तरीके से समझ सकोगे। मेहनत भी आपके रंग ला सकते हैं। नौकरी के क्षेत्र में आप बेहतरीन कार्य कर सकते हैं। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके भौतिक सुख सुविधाओं के स्तर भी विकसित हो सकता है। अचानक से आपको बड़ा लाभ हासिल होंगे, आपको प्रोत्साहन मिल सकता है, व्यापारिक समस्याओं का समाधान मिल सकता है, आपको परिवार में बेहतरीन कार्य करने के मौके मिल सकते हैं, आपके पराक्रम में वृद्धि होंगी, आपकी किस्मत भी अचानक से चमकने वाली है, आपको आर्थिक धन लाभ मिलने वाले हैं, आपको अपने करियर को उज्जवल बनाने के अनेक अवसर मिल सकते हैं, व्यापार में चली आ रही अनेक बाधाएँ दूर होंगी, नौकरी और बिजनेस में भी आपको विशेष बड़े खुशखबरी मिल सकते हैं, आपका पारिवारिक जीवन भी सामंजस्य पूर्ण रह सकता है, आपको दिन रात तरक्की करने के मौके मिल सकते हैं, आप अपनी अलग से भी अलग पहचान को स्थापित कर सकते हैं तथा आपको जीवन में समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले काफ़ी ज़्यादा सहयोग करने वाले। वाहन का उपयोग आपको सावधानी से करने होंगे। आप अपने जीवन की अधूरी मनोकामनाओं को पूरी कर सकते हैं। आप लगातार कोशिश करते रहें। आपको व्यापारी वर्ग के जातकों को व्यापार में लाभ हो सकता है। आपको जीवन में पारिवारिक जीवन अच्छा रह सकता है। मित्रों, आगे की जानकारियाँ जाने से पहले, सुनने से पहले आप किसी अकेले और एकांत में रहें, तभी आगे की जानकारियों को जानें, क्योंकि आगे की जानकारियाँ सारी की सारी रहस्यमयी रहने वाली हैं। ऐसे में आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आपके जीवन में पारिवारिक जिम्मेदारी काफ़ी अच्छी होंगी, आपकी संस्कृति में बढ़ोतरी होंगी, आपके पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होंगी, कार्य क्षेत्र में उच्च पदाधिकारी भी खुश रहेंगे, आपको संतान का सहयोग मिल सकता है, आपके परिवार में आनंद हो सकता है, आपकी आर्थिक योजनाएँ पूरी होंगी, व्यापार धंधे में भी नए अवसर मिल सकते हैं, आपको अन्य लोगों की सहायता करने के मौके मिल सकते हैं, दाम्पत्य जीवन में आपकी मधुरता रह सकते हैं, आप अपनों के साथ मिलकर कुछ बड़े कार्य कर सकते हैं, आपके जीवन में मुसीबतों का अंत होने वाला है, लोगों से आपको अच्छी मदद मिल सकते हैं, नए कार्य को करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं, आप अपने ज़िंदगी में काफ़ी बड़े सुनहरे अवसरों की प्राप्ति कर सकते हैं।
मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको भौतिक सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होंगी। ऑफिस के क्षेत्र में प्रतिष्ठा और आय में वृद्धि होते हुए आप काफ़ी ज़्यादा कर सकते हैं। आपके सोचे हुए काम भी आसानी से पूरे होंगे। आपकी सेहत भी आपके पहले से काफ़ी बेहतर होंगी तथा भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से जमीन से जुड़े हुए निवेश में आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। घर खरीदने का सपना पूरा हो सकता है। आप किसी नए व्यापार में निवेश कर सकते हैं जिसका आपको अच्छा लाभ होंगे। जो लोग काफ़ी लंबे समय से नौकरी की तलाश कर रहे थे उनको मनचाही नौकरी मिल सकती है। आपको अपनी मेहनत के बलबूते सफलता मिल सकती है। आपका कोई पुराना मित्र मिल सकता है जिनसे मुलाकात करने से आपको खुशी की प्राप्ति होगी। आपको धन संपत्ति में बढ़ोतरी करने के मौके मिल सकते हैं। आपके कुंडली में आपको धन दौलत की प्राप्ति होने वाली है और आपका कुंडली में धन का द्वार जो है वो खुलने वाला है। जो लोग बिजनेसमैन हैं उनको बिजनेस में आगे बढ़ने के अवसर मिल सकते हैं। आप अपने जीवन साथी के साथ मन की बातों को शेयर कर सकते हैं जिनसे कि आपको मन के सुकून और शांति की प्राप्ति होंगी। जीवन में हर काम आसानी से करने में सफल होंगे। आपको जीवन में लगातार सफलता हासिल हो सकती है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको करोड़ों का
जी धन लाभ हो सकता है। आप अपने उलझे हुए मामले को सुलझा सकते हैं। आप अपने रिश्तों की महत्ता को समझने की कोशिश कर सकते हैं। आप इसलिए इनकम के क्षेत्रों में बढ़ोतरी कर सकते हैं। आपके व्यवहार में बदलाव होंगे। काम के सिलसिलों में अच्छे नतीजे भी आपको मिल सकते हैं। परिवार वालों के सहयोग में आपको जीवन में आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। प्रेम जीवन जीने वालों के लिए यह समय काफ़ी अच्छा रह सकता है। आप अपने विचारों को नियंत्रण में रखने की कोशिश कर सकते हैं। आपको किसी भी प्रकार के कोई भी संदेह करने से बचने का प्रयास करने होंगे। आप अपने जीवन के तमाम दुख तकलीफों से छुटकारा पा सकते हैं। कार्य क्षेत्र में अनोखे परिवर्तन हो सकते हैं। इस समय आपको भाग्य का साथ प्राप्त होने वाला है। भाग्य का साथ मिलने के कारण आप अपने जीवन में, आप अपने कुंडली में विशेष बड़ी खुशखबरी को हासिल कर सकते हैं। मित्रों, आर्थिक पक्ष भी पहले से काफ़ी बेहतर होंगे। करियर में आगे बढ़ने के नए अवसर मिल सकते हैं। आपके सोचे हुए काम ज़रूरी पूरे होंगे। आप बड़े ही खुश नज़र आएँगे। तकनीकी क्षेत्र से जुड़े छात्रों के लिए यह समय काफ़ी फेवरेबल रह सकता है। आपका कोई पुराना वाद विवाद कोर्ट कचहरी में उलझा हुआ मामला सुलझ सकता है। आपके जीवन में नया मोड़ आने से आपके जीवन में कोई प्रवेश कर सकता है। कोर्ट कचहरी से आपको अच्छी खबरें मिल सकती हैं। संपत्ति के बड़े सौदे से आपको लाभ मिल सकता है। दान, धर्म एवं परोपकार करने में आप अलग ही वातावरण और सुकून की प्राप्ति कर सकते हैं। आप अपने आर्थिक रूप से बहुत ही तरक्की को हासिल कर सकते हैं। नौकरी की तलाश आपकी पूरी होंगी। आपको भगवान शनिदेव जी की आराधना करने से लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके मिल सकते हैं। दोस्तों के साथ आपको सहयोग प्राप्त होंगे। आपका सामाजिक स्तर में भी आपका रुतबा बढ़ सकता है। आप अपने भविष्य के लिए काम बना सकते हैं। आप अपनी योजनाओं को बनाने का प्रयास कर सकते हैं। आर्थिक पक्ष में चल रहे उतार चढ़ाव भी दूर होंगे। देवी स्कंद माता आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रख। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको जीवन में प्राइवेट नौकरी करने या गवर्नमेंट नौकरी करने के मौके मिल सकते हैं। आपके वैवाहिक जीवन में खुशियों का समावेश हो सकता है। आप अपने कार्य क्षेत्र में, बिज़नेस में, नौकरी में बड़े और शुभ समाचारों की प्राप्ति कर सकते हैं। मित्रों, इस समय आप अपने पैसों की स्थितियों पर विचार कर सकते हैं। पैसों से जुड़ी आपकी स्थितियों पर पूरा ध्यान दे सकते हैं। आपके फैसले भी सही साबित होंगे। पारिवारिक जीवन में आपको खुशियाँ बढ़ सकती हैं। जीवन साथी से अच्छी सलाह मिल सकती हैं। आपको अपने माता पिता का पूरा समर्थन प्राप्त होंगे और आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। आप अपने बच्चों के साथ अधिक से अधिक समय बिताने से आपको आराम मिल सकता है। आप अपने जीवन में बारीकी चीज़ों से आनंद ले सकते हैं। आप अपनी स्थितियों को काफ़ी कंट्रोल में कर सकते हैं। आपको नौकरी के क्षेत्र में तरक्की के अवसर मिल सकते हैं। आपको अपनी मेहनत के अनुसार सफलता हासिल होंगी। मनोरंजन के कार्य में आपकी अधिक रुचि रहेंगी। आर्थिक स्थितियाँ भी पहले से काफ़ी बेहतर होंगी। आपके भौतिक सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होंगी। शिक्षा से जुड़े लोगों को बेहतर प्रदर्शन करने के मौके मिल सकते हैं। आप सफलता के मार्ग को हासिल कर सकते हैं। घर परिवार में आपको खुशियाँ बनी रहेंगी।